नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे कि किम जोंग जो नॉर्थ कोरिया के जो शासक हैं, जो तानाशाह कह सकते हैं उसे, उसका एक हमशक्ल नज़र आया है। ऐसा हमशक्ल मतलब आप कभी-कभी नज़र आता होगा, आप देखे होंगे अगर गौर से करिएगा तो इसका चैलेंज एक ब्रिटिश कह सकते हैं कि एक ब्रिटिश पॉलिटिकल ने की है। जी हाँ, एक ब्रिटिश महिला ने किया है इसका चैलेंज कि अगर आप लोग ध्यान से अगर मेरे थंबनेल को देखोगे तो वहाँ पर एक तरफ है असली तानाशाह और एक तरफ है नकली तानाशाह, दोनों का दांत में डिफरेंसेस है। एक, एक कह सकते हैं कि हाथ में एक यहाँ पे कुछ बनाया हुआ है, राउंड किया हुआ है, जैसे कोई इंजेक्शन हो या कुछ हो तो इस तरह से किया हुआ है। तो कुछ डिफरेंसेस हैं, अगर दोनों को अगर बारीकी से देखा जाए तब आपको समझ में आएगा, ऐसे समझ में नहीं आएगा। तो मतलब ये बहुत तरह से चला आ रहा है, एक रिवाज कह सकते हैं, प्रथा कह सकते हैं कि हर जो भी तानाशाह हुआ वहाँ पे, हिटलर हो चाहे जो भी हो, वहाँ पे वो अपना हमशक्ल एक रखता था ताकि दुश्मनों लोग को कुछ कोई खबर ना हो, अगर कोई बीमार पड़ जाए असली का तो उसे नकली से काम चला जाए, कोई अटैक ना कर सके, तो जैसे पता चले कि वहाँ पे कोई शासक है अभी भी है। तो इस तरह से ऐसा माना जा रहा है कि एक प्रोग्राम में ऐसा देखा गया है कि जैसा कि आप लोग सबको पता था कि किम जोंग जो है काफ़ी दिनों से अंडर ग्राउंड हो चुके हैं, यानी गायब हो चुके हैं और उसका शायद इलाज चल रहा है। बहुत जगह पे न्यूज़ भी आई कि ब्रेन डेड भी, ब्रेन डेड भी उनका हो गया है, अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कुछ सर्जरी हुई जिसमें कुछ कह सकते हैं कि कुछ मतलब सफल तरह से नहीं हुआ, जिस वजह से उनका ब्रेन डेड हो चुका है, कोमा में चले गए हैं। लेकिन इसी बीच मतलब कुछ घंटे बाद ही एक नया किम जोंग आता है, सभी से मिलता है, हाथ हिलाता है, सब कुछ करता है। तो ऐसे देखने को लगा, लेकिन एक ब्रिटिश महिला ने ये एक कहा कि ये जो है किम जोंग जो है ये उसका हमशक्ल है, यानी कि वो असली का नहीं है। तो ऐसा तानाशाह करता रहता है बार बार, कुछ कुछ समय पर, कुछ कुछ दिनों पर। तो दोस्तों ये काफ़ी मतलब मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद था कि आप लोगों को बता सकूं कि एक ब्रिटिश महिला ने ये चैलेंज किया है कि ये जो है हमशक्ल है, ये वो असली वाला नहीं है, असली वाला का हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। तो देखते हैं क्या होता है, जो भी होगा पूरी जानकारी आपको मेरे वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। इसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल की घंटी जो बजाना पड़ेगा, ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।